हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज के इस video में बच्चों हम कक्षा 10 के हिंदी पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग 2 का अध्याय 4, जिसमें मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा लिखित कविता manushyata दी गई है, तो हम पढ़ेंगे आज manushyata. बच्चों, यदि आपने मैथिलीशरण गुप्त जी का जीवन परिचय नहीं देखा है तो आप उसे देख सकते हैं, लिंक आपको आई बटन में दे दिया जाएगा। तो चलिए देर न करते हुए कविता manushyata को पढ़ते हैं। साथ ही आपको कठिन शब्दों के अर्थ भी बताए जाएंगे और इसका भाव भी हम साथ के साथ स्पष्ट करते हुए आगे बढ़ते जाएंगे। बच्चों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी जो कविता है उसका शीर्षक है manushyata. manushyata, manushyata कहने का क्या अर्थ होता है? manushyata यानी इंसानियत, इंसानियत, या हम इसे कह सकते हैं मानवता, मानवता। ठीक है, तो यहाँ कवि जो हैं वह किसके बारे में कह रहे हैं? मानवता के बारे में। और प्रकृति के अन्य प्राणियों की तुलना में बच्चों मनुष्य में सोचने की शक्ति अधिक होती है। वह अपने ही नहीं दूसरों के भी दुख सुख को समझ सकता है और उसका ख्याल रख सकता है। तो चलिए देर न करते हुए इस कविता को पढ़ते हैं। कविता कुछ इस प्रकार से है बच्चों। विचार लो कि मृत्यु हो, न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यूं मरो कि याद जो करे सभी। हुई न यूं सुमृति तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो देखिए बच्चों, कविता की इन पंक्तियों को पढ़कर के ही बहुत सारे भाव जो हैं वह स्पष्ट हो जाते हैं। सबसे पहले तो कठिन शब्दों के अर्थ देख लेते हैं। मर्त्य, मर्त्य मतलब क्या होता है? मृत्यु। क्या होता है बच्चों? मृत्यु। तो यहाँ है विचार लो कि मर्त्य हो, न मृत्यु से डरो कभी। कवि क्या कह रहे हैं कि तुम विचार लो यानी जान लो कि तुम क्या हो, मर्त्य हो, यानी एक ना एक दिन तुम्हें मृत्यु को प्राप्त होना है, तो फिर इससे क्यों डरना। मरो परंतु यूं मरो कि याद जो करे सभी। अब मरना तो है ही, लेकिन ऐसे मरो यानी कुछ ऐसा करके मरो कि लोग तुम्हें मरने के बाद भी याद रख सके। हुई न यूं सुमृत्यु। सुमृत्यु शब्द का अर्थ क्या होता है?
ऐसी मृत्यु जिसे लोग हमेशा याद रख सकें। तो यहाँ पे कवि यही कहते हैं, हुई न यूं सुमृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए। वृथा यानी बेकार, वृथा शब्द का अर्थ होता है बेकार। अगर सुमृत्यु ना हुई तो यह जीवन क्या हो गया? बेकार। तुमने अपनी पूरी जिंदगी यूं ही बर्बाद कर दी, किसी काम का नहीं रहा वो। मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए। और आगे क्या कहते हैं? मरा नहीं वही जो जिया आपके लिए। वह कभी नहीं मरता जो दूसरों के लिए जीता है, वह कभी नहीं मरता जो आपके लिए जीता है। उनका मरना क्या हो जाता है? साकार, यानी मर कर के भी वह मनुष्य कभी नहीं मरता है जो अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए जीता है। आगे देखिए, आगे की पंक्ति में कह रहे हैं, वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे। पशु प्रवृत्ति यानी पशु जैसा, पशु प्रवृत्ति पशु जैसा, जानवरों के जैसा। जानवर कैसे होते हैं? जानवर जो स्वयं के लिए ही जीते हैं। अगर देखेंगे, आपको एक उदाहरण देती हूँ कि आपने देखा होगा कहीं बहुत सारे जानवर चर रहे हैं, तो वहाँ जो जानवर होता है वह स्वयं का ही पेट भरने के लिए सोचता है। वह यह ना सोचता है कि मैं नहीं खाऊंगा और मेरा दोस्त खा ले, ऐसा जो है वो उसकी सोच में नहीं होती। तो इसीलिए बच्चों यहाँ पे कवि ने क्या कहा है, वही पशु प्रवृत्ति है जो आप आप ही चरे, यानी जो सिर्फ अपने बारे में ही सोचता है वह क्या है? पशु प्रवृत्ति है, पशु के समान है, उसमें मनुष्यता है ही नहीं। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। और मनुष्य कौन है? वही है जो दूसरों मनुष्य के लिए मरे, यानी दूसरों के लिए करे। जो मनुष्य दूसरों की चिंता करे वही क्या है बच्चों? असली मनुष्य है। मेरे ख्याल से ये पंक्तियां आपको समझ में आ गई होगी। कोई भी डाउट हो तो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं। कमेंट में आप अपने डाउट्स को लिख करके बताएं हमें। अब हम कविता की नेक्स्ट पंक्ति को देख लेते हैं। यहाँ देखिए, उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति गूंजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अब ध्यान से देखिए इस पंक्ति को। कवि क्या कहते हैं?
उसी उदार की कथा। किसकी कथा? उदार। उदार शब्द का अर्थ क्या होता है बच्चों? उदार यानी श्रेष्ठ। यहाँ श्रेष्ठ भी कह सकते हैं आप, महान भी कह सकते हैं आप। कहते हैं यहाँ पे कभी कि उस महान व्यक्ति की कथा कौन कहता है? सरस्वती कहती हैं। सरस्वती जो विद्या की देवी हैं, वह उसकी कथा का गुणगान करती हैं। बखानती शब्द का अर्थ होता है गुणगान करना। यहाँ लिख देती हूँ मैं, बखानती यानी गुणगान करना, ठीक है। उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। धरा शब्द का अर्थ होता है बच्चों पृथ्वी। क्या होता है? पृथ्वी। उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती। कृतार्थ यानी क्या होना? आभारी होना, कृतज्ञ होना। कृतार्थ शब्द का अर्थ हो जाएगा आभारी। उसी महान व्यक्ति की उदारता कौन मानता है यहाँ पर? तो धरा, पृथ्वी मानती है। पूरी धरती उस महान व्यक्ति की आभारी रहती है। और आगे कहते हैं कि उसी उदार यानी उसी महान व्यक्ति की सदा कीर्ति गूंजती, यानी सदा लोग उस महान व्यक्ति को हमेशा याद करते रहते हैं, उसकी पूजा करते हैं। आगे कहते हैं तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। सृष्टि यानी पूरी दुनिया, सृष्टि यानी दुनिया, ठीक है। और उसी उदार को कौन पूजता है? पूरी दुनिया पूजती है, सभी लोग पूजते हैं, ठीक है बच्चों। और वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। आगे कहते हैं वही मनुष्य कहलाने योग्य है बच्चों जो मनुष्य के लिए जिए, जो दूसरों के लिए जिए, जो व्यक्ति पूरे संसार को अखंड भाव और भाईचारे के भावना के साथ बांधे रखे, वही क्या कहलाता है? सही मायने में मनुष्य कहलाता है। अगली पंक्ति देखिए। क्षुधार्थ रंती देवी ने दिया करस्त थाल भी, तथा दधीची ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उसी नर क्षितिज ने स्वमांस दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अब इन पंक्तियों को समझिए बच्चों। इस कविता को पढ़ने से ऐसा लगता है जैसे हमारा पूरा मन क्या हो रखा हो, रोमांचित, उत्साह से भर गया हो, है ना। तो यहाँ क्षुधार्थ, क्षुधार्थ शब्द का क्या अर्थ होगा? इस शब्द का क्या अर्थ होगा बच्चों? इस शब्द का अर्थ है भूख से परेशान। क्या होगा? भूख से परेशान, ठीक है, इसे हम कहेंगे क्षुधार्थ। करस्त शब्द का अर्थ होगा हाथ की।
ठीक है, तो यहाँ इस पंक्ति को समझिए। भूख से परेशान रति देवी ने अपने हाथ की आखिरी थाली भी क्या कर दी थी? दान कर दी थी। यहाँ है ना, क्षुधार्थ रंती देवी ने दिया करस्त थाल भी। तो रंती देवी भूख से व्याकुल थी, फिर भी अपनी अंतिम थाल किसी भूखे व्यक्ति को दे दिया। आगे कहते हैं, तथा दधीची ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। दधीची ऋषि थे और उन्होंने जग कल्याण के लिए क्या दे दिया? अपने शरीर की हड्डियों को दान कर दिया। अस्थि जाल, शरीर का जो ये हड्डी है, जो ढांचा है, हड्डियों का समूह, अस्थि जाल किसे कहते हैं? हड्डियों के समूह को कहते हैं। ठीक है, आप चाहें तो इन वर्ड्स को जो है अपने नोटबुक में नोट कर सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ड्स हैं बच्चों। अस्थि जाल कहते हैं किसको? तो अस्थियों के समूह को कहते हैं अस्थि जाल। और दधीची ऋषि थे, उन्होंने वज्र के लिए, वज्र के लिए क्या किया था? अपने शरीर के समस्त हड्डियों को दान कर दिया था। और वज्र किस देवता के हाथ में रहता है? कमेंट करके फटाफट बताएं। तो इसी वजह से आज भी लोग उन्हें याद करते हैं कि किसी पुण्य काम के लिए, अच्छे कार्य के लिए दधीची जैसे महान ऋषि ने अपना पूरा शरीर क्या कर दिया? दान में दे दिया। नीसर क्षितिज यानी उसीनर देश के राजा सीबी। तो उसीनर यहाँ लिखते जा रही हूँ ताकि आपको ये चीज़ें जो हैं वह ध्यान भी रहे। उसीनर देश के राजा, राजा जिनका नाम क्या था? जिनका नाम था बच्चों सीबी। ठीक है, उन्होंने अपना मांस क्या किया था? काट काट करके किसे खिला रहे थे? एक भूखे गिद्ध को। क्यों खिला रहे थे? तो एक कबूतर का जान बचाने के लिए। ठीक है, तो उन्होंने अपने शरीर का मांस जो है वह काटना शुरू किया उसे खिलाने के लिए, ताकि उस कबूतर की जान बच सके। तो इसीलिए आज भी लोग उन्हें याद करते हैं। आगे किसकी बात हो रही है? कर्ण की। सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। शरीर चर्म कहने का अर्थ है शरीर का कवच, जो उन्हें कवच प्रदान किया गया था कि जब तक यह कवच आपके पास रहेगा आपको मृत्यु छू भी नहीं सकती। तो उन्होंने महाभारत के युद्ध के समय सहर्ष यानी स्वयं की खुशी से उस शरीर के कवच को भी दान कर दिया था। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे।
आगे कहते हैं कि यह जो नश्वर शरीर है, अनित्य देह यानी यह नित्य नहीं रहने वाला है, नश्वर। क्या कह रहे हैं कवि? नश्वर। तो इस नश्वर शरीर के लिए मनुष्य क्यों डरे? जो महान लोग होते हैं वह नश्वर शरीर की चिंता कभी नहीं करते। तो इसीलिए कहते हैं कि वही मनुष्य है, वही मनुष्य कहलाता है जो दूसरों के लिए अपने आप को त्याग देता है। तो यहाँ तक भी आप समझ गए होंगे। चलिए अगली पंक्ति देखते हैं। सहानुभूति चाहिए महाविभूति है यही, वसीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं ही। सहानुभूति शब्द का अर्थ क्या होता है? सहानुभूति यानी दया, महाविभूति यानी सबसे बड़ी संपत्ति। सबके अर्थ यहाँ लिखते जा रही हूँ। महाविभूति यानी सबसे सबसे बड़ी संपत्ति, इसको कहते हैं महाविभूति। ठीक है बच्चों, तो सहानुभूति चाहिए, महाविभूति है यही। इस पंक्ति को समझिए। तो यहाँ कवि क्या कह रहे हैं कि मनुष्यों के मन में दया व करुणा का भाव होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सहानुभूति यानी दया और करुणा का भाव होना चाहिए। और यही क्या है? महाविभूति है, यानी सबसे बड़ी संपत्ति है। और आगे है वसीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं ही। वसीकृता शब्द का अर्थ क्या होता है? बस में करने वाला। वसीकृता इट मीन्स बस में करने वाला। तो इस पंक्ति को समझिए बच्चों, यहाँ कहा गया है कि वसीकृता सदैव है बनी हुई स्वयं ही। स्वयं ईश्वर भी ऐसे लोगों के साथ रहते हैं। कैसे लोगों के साथ रहते हैं? जिसके अंदर मनुष्यता निवास करती है। आगे की पंक्तियां देखिए। विरुद्ध बाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीति लोक वर्ग क्या न सामने झुका रहा। आहा, वही उदार है परोपकार जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अब यहाँ पे विरुद्धवाद, विरुद्धवाद शब्द का अर्थ क्या है? विरुद्धवाद यानी खिलाफ होना। क्या हो जाएगा? शब्द से ही स्पष्ट हो रहा है, विरुद्ध यानी खिलाफ। तो यहाँ पे विरुद्धवाद शब्द का अर्थ होगा खिलाफ होना।
इस पंक्ति का अर्थ समझिए। विरुद्ध बाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा। तो इसमें सबसे बड़ा उदाहरण जो है वह किसका लिया गया है? भगवान बुद्ध का उदाहरण लिया गया है। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि जिनसे लोगों का दुख जो है वह नहीं देखा गया और इस वजह से वे लोक कल्याण के लिए दुनिया के नियमों के विरुद्ध चले गए। विनीत लोक वर्ग क्या न सामने झुका रहा, और इसके लिए क्या पूरा संसार उनके सामने नहीं झुका? अर्थात उनके दया भाव व परोपकार के कारण आज भी लोग उन्हें याद करता है। किन्हें याद करता है बच्चों? तो भगवान बुद्ध को। आज भी आप लोग देख रहे होंगे कि बहुत जगह ऐसे हैं जहां भगवान बुद्ध की पूजा अर्चना की जाती है। तो ये सब क्यों किया जाता है? ये सब उनके उदार और परोपकारी स्वभाव के कारण किया जाता है। इसीलिए इस कविता में महान उसको कहा जाता है जो परोपकार करता है। वही मनुष्य है, मनुष्य कहलाता है, जो मनुष्य के लिए जीता और मरता है। अगली पंक्ति देखिए। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ, त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। इन पंक्तियों को समझिए बच्चों। और एक बात और कहना चाहूँगी कि जब भी आप कविता पढ़ते हैं तो आप उसको बहुत ही सहज तरीके से पढ़ें। किसी भी कविता को जब सहज तरीके से पढ़ेंगे तो बहुत सारी बातें आपको ऐसे ही स्पष्ट होती चली जाएगी। तो यहाँ कवि क्या कह रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। रहो न भूल के कभी मतांध तुच्छ वित्त में। मतांध मतलब क्या होता है? अब ये शब्द बहुत ही कैसा लग रहा है, टफ लग रहा है। मतांध यानी घमंड में भरा हुआ। मतांध मतलब क्या होगा? घमंड, अहंकार, ठीक है। और तुच्छ शब्द का अर्थ होता है बेकार। क्या होता है? बेकार। तो यहाँ कवि कहते हैं कि भूल करके भी कभी अपनी संपत्ति या यश पर तुम्हें घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि संपत्ति जो होता है वह क्षणिक होता है। आज आपके पास है, हो सकता है कल ना हो। तो ऐसे चीज़ों पे घमंड क्यों करना? कभी भी अपनी संपत्ति और यश पर घमंड नहीं करना चाहिए।
आगे कहते हैं, सनाथ जान आपको करो ना गर्व चित्त में। सनाथ, जिसके पास अपनों का साथ हो। सनाथ मतलब क्या होता है? जिसके पास अपनों का साथ होता है उसे सनाथ कहते हैं। और अनाथ किसे कहते हैं? देखिए दूसरी पंक्ति में अनाथ भी लिखा गया है। अनाथ किसे कहते हैं बच्चों? जिसका कोई ना हो उसे कहते हैं अनाथ। तो यहाँ कवि कहते हैं सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। तो कभी भी जिसके पास अपनों का साथ होता है उसे कभी भी स्वयं पर गर्व नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ इस संसार में कौन अनाथ है? जो अनाथ है उसके साथ कौन है? त्रिलोकीनाथ। त्रिलोकनाथ यानी ईश्वर, भगवान। ठीक है बच्चों, तो जिसका कोई नहीं उसका कौन है? भगवान है। इसीलिए जो सनाथ है उसको कभी भी स्वयं पर गर्व यानी घमंड नहीं करना चाहिए। आगे है, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल हाथ हैं। यहाँ दयालु दीन बंधु किसे कहा जा रहा है? ईश्वर को, परमात्मा को। तो कवि कहते हैं कि उस ईश्वर, उस दयावान परमात्मा के हाथ कहाँ हैं? हमारे सिर पर हैं। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे। अब इस पंक्ति को समझिए बच्चों। कवि कहते हैं कि वह व्यक्ति क्या है? भाग्यहीन है। जो इस प्रकार का उतावलापन रखता है वह क्या है? भाग्यहीन है। अधीर शब्द का अर्थ होता है उतावलापन, और वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। मनुष्य वही कहलाता है जो इन सब चीजों से ऊपर उठकर सोचता है। ठीक है बच्चों, वही क्या कहलाता है? मनुष्य। अगली पंक्ति है, अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही स्वबाहु जो बढ़ा रहे बड़े बड़े, परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमर्त अंक में अपंक हो चढ़ो सभी, रहो न यों की एक से न काम और का सड़े, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अब अनंत शब्द का अर्थ क्या होता है? अनंत यानी जिसका कोई अंत है ही नहीं, उसे कहते हैं अनंत। अंतरिक्ष या आकाश, ठीक है। तो इस पंक्ति को समझिए। यहाँ पे कवि क्या कह रहे हैं? अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े। कवि कहते हैं कि उस कभी न समाप्त होने वाले आकाश में असंख्य देव खड़े हैं, जो क्या हैं? परोपकारी हैं, दयालु हैं। समक्ष ही स्वबाहु जो बढ़ा रहे खड़े खड़े। स्वबाहु, स्वबाहु शब्द का क्या अर्थ होता है?
अपनी भुजाएं। वो क्या कर रहे हैं? अपनी भुजाओं को फैलाकर उन परोपकारी दयालु मनुष्यों को क्या कर रहे हैं? अपने समक्ष उपस्थित कर रहे हैं। परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी। परस्परावलंब, इसका अर्थ होता है एक दूसरे का सहारा, एक दूसरे का सहारा। तो यहाँ कवि कहते हैं कि हमें क्या बनना चाहिए? एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए और जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। परस्पराव से उठो तथा बढ़ो सभी, एक दूसरे का सहारा बनते हुए आगे बढ़ते चलो। अभी अमर्त्य अंक में अपंग हो चढ़ो सभी। अब यहाँ देखिए, अमर्त्य अंक, अमर्त्य अंक शब्द का अर्थ होता है बच्चों देवता की गोद। यहाँ लिख देती हूँ मैं, अमर्त्य अंक देवता की गोद को कहा गया है। अंक मतलब होता है गोद, ठीक है। और अपंक, अपंक शब्द का होता है कलंक रहित। अपंक क्या होता है इस शब्द का अर्थ? कलंक रहित, ठीक है, कलंक रहित। तो यहाँ कवि कहते हैं कि सभी कलंक रहित होकर देवताओं की गोद में बैठो। इसका अर्थ क्या है? यदि कोई बुरा काम नहीं करोगे तो देवता तुम्हें अपनी गोद में ले लेंगे। रहो न यूं कि एक से न काम और का सरे। और कहते हैं कि अपने मतलब के लिए नहीं जीना चाहिए हमें, अपना और दूसरों का कल्याण व उद्धार करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। यह संसार कैसा है बच्चों? मरणशील है। यहाँ जो भी जन्म लिया है सबको मरना है। तो मरणशील संसार में मनुष्य वही है जो मनुष्यों का कल्याण करे और परोपकार करे। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद हैं, परंतु अंतरैक्य में प्राणभूत वेद है। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बच्चों, कविता अगर आपको पसंद आ रही हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। इन पंक्तियों को समझिए। बंधु शब्द का अर्थ होता है बच्चों भाई, बंधु, मित्र, सभी को क्या कहते हैं? बंधु। और विवेक यानी ज्ञान, समझ।
तो कवि कहते हैं यहाँ पे कि प्रत्येक मनुष्य एक दूसरे के क्या है? भाई बंधु हैं। और यह सबसे बड़ा समझ है, यानी सबसे बड़ा ज्ञान है यह। उसके बाद है, पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है। स्वयंभू पिता, यहाँ किसको कहा गया है स्वयंभू पिता? परमेश्वर को, ईश्वर को, परमात्मा को। तो पुराणों में जिसे स्वयं उत्पन्न पुरुष माना गया है, वह परमात्मा या ईश्वर क्या है? हम सभी का पिता है। और हम सब क्या हैं? उस ईश्वर की संतान है। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद हैं और बाहरी कारणों के फल अनुसार प्रत्येक मनुष्य के कर्म भले ही अलग अलग हों बच्चों, परंतु हमारे वेद इस बात के साक्षी हैं कि सभी की आत्मा एक है, सभी में एक ही ईश्वर निवास करते हैं, परंतु अंतरैक्य में प्राणभूत वेद है। अंतरैक्य यानी आत्मा। अंतरैक्य शब्द का क्या अर्थ होता है? आत्मा। तो यहाँ क्या कहा गया है? परंतु हमारे जो वेद हैं वह इस बात के साक्षी हैं कि सभी की आत्मा क्या है? एक है। आगे कवि कहते हैं, अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे। कहते हैं यह तो अनर्थ है कि भाई ही भाई के दुखों को नहीं समझ पाता, उसके कष्टों को नहीं समझ पाता, है ना। और अगर समझता भी है तो वह उसका नाश नहीं करता। इसीलिए कहते हैं उसका जीना क्या है? व्यर्थ है। जो अपने भाई बंधु के दुख को दूर ना कर सके उसका जीना जीना नहीं है, उसका जीना बेकार है, व्यर्थ है। क्योंकि मनुष्य वही कहलाता है जो बुरे समय में दूसरे मनुष्यों के काम आता है। अगली पंक्ति देखिए बच्चों, चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो परे उन्हें ढकेलते हुए, घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हों सभी, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो पंक्तियों को पढ़ने से ही यहाँ पे क्या स्पष्ट हो गया है, यहाँ कवि क्या कहते हैं कि रास्ते में जो भी बाधाएं आए, है ना, उन सभी को ढकेलते हुए एक दूसरे के साथ आगे बढ़ते चलो। जो कठिन शब्द है उसके अर्थ देख लेते हैं। अभिष्ट, अभिष्ट शब्द का अर्थ होता है इच्छित। क्या होता है? इच्छित। तो कहते हैं चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, सहर्ष यानी खुशी से, अपनी खुशी से, मार्ग यानी रास्ता। यहाँ कवि कहते हैं मनुष्यों को अपनी इच्छा से चुने हुए मार्ग पर खुशी खुशी चलना चाहिए, यानी उसने जो रास्ता स्वयं के लिए चुना है उस पर खुशी खुशी आगे बढ़ना चाहिए। विपत्ति यानी संकट, बाधाएं, विघ्न मतलब भी वही होता है, संकट बाधाएं, ठीक है, और विपत्ति मतलब भी होता है। तो कहते हैं कि रास्ते में चाहे कितनी भी विपत्ति क्यों ना आए, संकट क्यों ना आए, बाधाएं क्यों ना आए, उसे ढकेलते हुए आगे बढ़ो। और घटे ना हेल मेल, हाँ, जीवन में इन बाधाओं के आने से, है ना, क्या ना घटे हेल मेल, एक दूसरे से जो प्यार है वह कभी ना घटे। और सभी का ध्यान रखते हुए क्या करें, आगे बढ़ते रहें। तो यहाँ पर कभी मनुष्यों को यही कहते हैं कि हमें हमेशा यह ध्यान रखना चाहिए कि आपसी समझ कभी ना बिगड़े और कभी एक दूसरे में भेदभाव ना हो और हम हेलमेल के साथ यानी मिलजुल करके आगे बढ़ें। अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी। अतर्क यानी तर्क से परे। अतर्क शब्द का क्या अर्थ होता है? तर्क से परे, यानी जिसका कोई तर्क ही नहीं है उसे कहते हैं अतर्क, तर्क से परे। तो कहते हैं बिना किसी तर्क वितर्क के सभी को एक साथ क्या करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। तभी क्या संभव है बच्चों? तभी मनुष्यों की उन्नति और कल्याण संभव है। जो मनुष्य बच्चों दूसरों की उन्नति और कल्याण के साथ साथ अपनी समृद्धि भी कायम करे, वही क्या है, मनुष्य है। तो एक कविता आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपका कोई प्रश्न या सुझाव है तो आप अपने प्रश्न और सुझाव हमें कमेंट में लिख करके अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बच्चों अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। मिलते हैं आपसे इसी कविता के भावार्थ और प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।